सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है, इसलिए कि आप सभी के बीच जो मैं बहुत ही मेहनत और मशक्क़त के साथ बहुत ही आसान करके जो इंग्लिश आप सभी के बीच रखने वाला हूँ ना, क्लास 12 इंग्लिश से आपके अंदर जो डर बनी हुई है वो डर खत्म हो जाने वाला है। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट जो होते हैं ना, क्लास 12 इंग्लिश के नाम से डरते हैं। मतलब हम सभी बिहारियों का एक ऑलरेडी जो है ना इंग्लिश थोड़ा सा मतलब हम लोग के लिए टफ लगता ही है, बट क्लास 12 जब इंग्लिश की बात आती है ना तो और ज़्यादा टफ लगने लगता है, क्योंकि टेंथ में हम लोग इंग्लिश सिर्फ और सिर्फ कंपल्सरी के तौर पर हम लोग पढ़ाई करते हैं, उसका नंबर सिर्फ ऐड होता है, थोड़ा बहुत लिख देते हैं। हमारे बोर्ड के जो जितने भी एग्ज़ाम लेने वाले होते हैं ना, उसकी कॉपी जांच करते हैं तो थोड़ा बहुत नंबर मतलब मिला जुला करके दे देते हैं और हम उसमें पास कर जाते हैं। तो क्लास टेंथ में इंग्लिश पढ़ना सिर्फ कंपलसरी हो जाता है, ना कि उसको अच्छे तरीके से पढ़ना कंपलसरी होता है। तो यहाँ पर क्या होता है ना कि जैसे ही हम लोग क्लास 12 इंग्लिश पढ़ने के लिए आते हैं ना, तो एक एक जो बर्डन होता है ना हमारे ऊपर बहुत मतलब ज़्यादा हो जाता है। उसके पहले थोड़ा बहुत जो इंग्लिश पढ़े होते हैं ना, वो टेंथ में आकर के अपने कंपलसरी जो जिस नंबर से हमारा मेरिट बनने वाला है उसकी तैयारी करने के क्रम में ही हम लोग इंग्लिश को थोड़ा पीछे छोड़ देते हैं, इसलिए हमारे लिए इंग्लिश क्लास 12 में आकर के बहुत टफ हो जाता है। लेकिन यहाँ आपको इंग्लिश क्लास 12 को लेकर के चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है, टेंशन बिल्कुल लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब मैं आ गया हूँ तो आपको इंग्लिश से हो जाएगा डर पूरा का पूरा ख़त्म। तो फाइनली मैं अभी ये मई का महीना चल रहा है, बहुत जल्दी जो है ना आपका ये पूरा का पूरा लेसन समाप्त हो जाएगा। आपके मन में ये थोड़ा सा लग रहा होगा कि सर अभी से स्टार्ट कर रहे हैं तो क्या ये पूरा क्लास 12 इंग्लिश पढ़ा देंगे? बिल्कुल पढ़ा देंगे, बहुत आसान है जी, और आपको भी आसान लगने लगेगा। आपको इंग्लिश से टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिस इंग्लिश को आप जो है ना थोड़ा बहुत मतलब हल्का में मतलब सोच रहे थे कि थोड़ा बहुत भी नंबर मिल जाए तो हम पास कर जाएंगे, बाकी मेन सब्जेक्ट में हम तैयारी कर रहे हैं, तो अब आपको इसको छांट कर चलने की ज़रूरत नहीं है, इसको भी पूरा लेकर चलना है। इसकी मेरी पूरी गारंटी है कि आपको 100 में 100 में दिलवा कर रहूँगा, और ये पूरा का पूरा स्ट्रेटजी, पूरा लॉजिक और ट्रिक मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इंग्लिश में आपको 100 में 100 आएगा। देखिए, क्लास 12 जो इंग्लिश है ना, पहला लेसन से लेकर जितना भी लेसन है, ठीक है ना, प्रोज हो चाहे पोएट्री हो, मतलब ये बातें आपको बेशक अगर आपको मेरी बातें जो मैं समझा रहा हूँ आपके बीच थोड़ी सी बकवास लग रही होगी, बट ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिए। उसके बाद से मैं स्टार्टिंग करूंगा और पूरा शुरू से लेकर अंत तक बहुत अच्छा से समझाऊंगा। अगर आपको लग रहा है कि ये बकवास है तो वीडियो को स्किप कर सकते हैं और डायरेक्ट जब हम पढ़ाने लगेंगे तो वहाँ से आप लोग पढ़ना शुरू कर दीजिए। लेकिन हाँ, ये इंपॉर्टेंट है, सुनिए। एक्चुअली होता क्या ना कि क्लास 12 इंग्लिश का लेसन 1 से लेकर के लास्ट तक चले जाइए, चाहे प्रोज हो चाहे पोएट्री हो।
मतलब जैसे ही आप उसको पढ़ते हैं ना, तो आप पढ़िएगा ध्यान से, प्रत्येक लाइन का जो इंग्लिश वर्ड है ना बहुत टफ में दिया रहता है, और इसी टफ वर्ड मीनिंग के कारण हम लोग जो है ना इंग्लिश को अपने से दूर रखते हैं और सोचते हैं कि ग्रामर पर पकड़ बना लिया जाए, थोड़ा बहुत पहले पढ़े हैं अभी पढ़ करके जो है ना मतलब साठ सत्तर नंबर हम ला लेंगे, मतलब पचास से साठ नंबर या तीस से चालीस नंबर ग्रामर पर हम लोग डिपेंड हो जाते हैं और इसको हम लोग छांट कर चलते हैं। लेकिन यहाँ आपको छांट कर चलने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ ना कि जो उसमें टॉफ टॉफ दिया है ना, मतलब जितना भी वर्ड मीनिंग टॉफ दिया है ना, उसको मैं आसान भाषा में, जो हमारे और आपके बीच में जो इंग्लिश चलता है ना, उसी भाषा में मैं पूरे के पूरे कहानी को, जो समरी जो आपसे पाँच नंबर के लिए पूछता है ना, उसको मैं बहुत ही आसान भाषा में, मतलब हमारे और आपका जो जनरल इंग्लिश चलता है ना, उस जनरल इंग्लिश में उसको ट्रांसलेट करके और उस स्टेटमेंट को मैं, उस समरी को मैं लिखने की कोशिश किया और अब मैं आपको समझाने की भी कोशिश करूँगा। और मुझे लगता है ना कि पढ़ने के बाद आपको लगेगा कि सही में कल तक जो हमारे लिए इंग्लिश बहुत बर्डन बन चुका था, अब बहुत ही आसान हो गया है। तो चलिए बिना देर किए हम लोग लेसन वन की शुरुआत करते हैं। देखिएगा लेसन वन है, मतलब प्रोज का पहला लेसन है Indian civilization and culture. देखिए Indian civilization and culture, जिसको हिंदी में कहते हैं भारतीय सभ्यता और संस्कृति। एक्चुअली क्या है ना कि Indian civilization and culture, जो भारतीय सभ्यता और संस्कृति है, देखिए होता क्या है ना कि हम लोग जो न्यूज़पेपर डेली पढ़ने वाले होते हैं ना, वो सिर्फ और सिर्फ उसके हेडलाइन को पढ़ करके समझ जाएंगे कि मतलब अंदर क्या लिखा हो गया, ठीक है। एक्चुअली क्या है ना कि जब उस पर लिखा रहता है ना, मतलब कि दस आदमी मारे गए या दस लोग मारे गए हैं, ठीक है ना, तो हो सकता है कि अंदर लाठी से मारे गए होंगे, यही बात लिखा होगा, या भाला से मारे गए होंगे, या मतलब आ, कोई शस्त्र से मारे गए होंगे, मतलब दुनिया के कोई भी शस्त्र जिसको इस्तेमाल करके मारे गए होंगे। मतलब दस लोग मारे गए, टेन मैन्स वेयर किल्ड। जैसे ही द टाइम्स ऑफ इंडिया या हिंदुस्तान टाइम्स या कोई भी न्यूज़पेपर उठा लीजिए जो रेगुलर पढ़ने वाले होते हैं ना न्यूज़पेपर, तो उस पर लिखा रहता है ना कि दस आदमी मारे गए, तो उसके पूरा स्टेटमेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, वो मोटा मोटी पढ़ लेते हैं, समय कम रहता है, देख लेंगे अच्छा दस आदमी मारे गए, हाँ मतलब ये सीवान की बात है या बेगूसराय की बात है या रोहतास की बात है या सारण की बात है, किसी भी जिले की बात हो, जब लिखा रहेगा कि दस आदमी मारे गए तो उसके अंदर की सारी बातें एक के बारे में दिमाग में बैठ जाती है कि हो सकता है कि लाठी से मारे होंगे, भाला से मारे गए होंगे या बंदूक से मारे गए होंगे, किसी से, या हाथे मारे गए होंगे या किसी से भी। तो मिला जुला करके वो पूरा पढ़ पढ़ने की ज़रूरत नहीं बनती और पूरा मेन जो है ना पढ़ करके वो समझ जाते हैं। उसी तरीके से है Indian civilization and culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति। इसमें डायरेक्ट एक पता चल रहा है कि हमारे भारत की सभ्यता और संस्कृति के बारे में इसमें पूरी की पूरी कहानी लिखी गई होगी, पूरी की पूरी निबंध लिखी गई होगी। तो यहाँ पर देखिए अब बात आती है कि हम लोग को प्रोज में ऐसे, स्टोरी, शॉर्ट ऐसे वगैरह जो भी अदरक लहसुन प्याज पढ़ना होता है। फिलहाल ये जो Indian civilization and culture नाम का जो चैप्टर है ये ऐसे है, क्या है, निबंध है। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछ दे कि बताइए कि निम्नलिखित में से माने कौन जो है कि आ, क्या बोलते हैं, ये भी पूछ, आ, मतलब पूछेगा कि बताइए कि निम्नलिखित में से Indian civilization and culture निम्नलिखित में से क्या है, मतलब ऐसे है कि स्टोरी है कि मतलब क्या है। तो आपको क्या बताना होता है कि ये एक ऐसे है या एक निबंध है, ठीक है ना। स्टोरी का भी ऑप्शन रहेगा, ऐसे का भी, तो स्टोरी और ऐसे में आप क्या चुनेंगे, ऐसे है। तो यहाँ तो एक ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जा रहा है, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में आपसे इससे भी पूछ लेता है। मोटा मोटी एक और भी बात पूछ लेता है जो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से मैं लिख भी दिया हूँ। पूछ देगा कि who is the writer of Indian civilization and culture, माने Indian civilization and culture के राइटर कौन है, तो राइटर भी पूछ सकता है। देखिए यहाँ पर दो ऑब्जेक्टिव क्लियर हो गया। पहला ये कि Indian civilization and culture ऐसे है कि स्टोरी है, तो आप बताएंगे कि ऐसे है। फिर पूछेगा कि ठीक है तो इसके राइटर कौन है, Indian civilization and culture के राइटर कौन है, तो बताएंगे mahatma_gandhi, ठीक है ना, Mohan Das Karam Chand Gandhi। उसके बाद से पूछेगा कि ठीक है तो बताइए Mohan Das Karam Chand Gandhi का जन्म कब हुआ था, तो बताएंगे सेकेंड अक्टूबर एटीन सिक्सटी नाइन। अच्छा देखिए होता क्या है ना कि एक होता है जो आदमी स्वयं से मर जाता है, यानी प्रकृति के, प्राकृतिक तथ्य के हिसाब से वो मरता है, और एक है जो इंसान दूसरे इंसान को मार देता है। तो जब इंसान को हत्या होती है ना, उसको मर्डर जब होती है ना, तो उसको एसिसिनेटेड लिखा जाता है, ठीक है ना। तो गांधी जी को आ, क्या है ना, गोडसे के द्वारा इसको मारा गया था। तो मान के चलिए कि गांधी जी को किसी के द्वारा मारा गया था, तो वहाँ पर डाइड नहीं लिखाएगा, एसिसिनेटेड लिखाएगा। तो वो कब मरे थे, तो वो मरे थे थर्टी जनवरी नाइनटीन फोर्टी एट, यानी तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को। हो गई बात क्लियर। अच्छा, इनके कुछ बुक्स भी हैं, मतलब आपके ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि निम्नलिखित में से कौन गांधी जी का लिखा हुआ बुक है, तो माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रथ हो गया, यंग इंडिया हो गया, और भी बहुत सारे बुक लिखे होंगे, लेकिन इन्हीं दो से ऑब्जेक्टिव में पूछ लेता है। अब बात आती है कि ठीक है सर, ये तो पहला लेसन आप शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है ना, और हम भी आपको पहला लेसन आज के इस वीडियो में मैं पूरा का पूरा जो है ना समरी पढ़ाने वाला हूँ, जो पाँच नंबर के लिए पूछता है वो मैं पूरा समझाने वाला हूँ। लेकिन क्वेश्चन कैसे पूछता है ये भी थोड़ा सा समझ लीजिए। देखिए क्वेश्चन कैसे पूछता है थोड़ा सा देख लीजिए, मैं क्वेश्चन का भी छाया दिखा दूँ थोड़ा सा। क्वेश्चन पूछता है write the summary of any one of the following prose. Prose दिया रहेगा, पोएट्री से भी पाँच नंबर का पूछता है और प्रोज से भी। तो फिलहाल मैं प्रोज का पूरा चैप्टर पढ़ाने के बाद पोएट्री भी मैं पढ़ाऊंगा। तो write the summary of any one of the following prose, यानी दिए गए माने जो प्रोज है उसमें से किसी एक पर क्या करना है, समरी लिखना है। क्या लिखना है, समरी, यानी पूरा कहानी को आप पढ़ लीजिए। समरी का मतलब क्या हुआ, माने पूरा का पूरा कहानी आप पढ़ लीजिए और उसका संक्षेपण बताइए, माने इस कहानी का क्या मतलब था। मान के चलिए कि आपको कोई एक घंटा ठीक है ना, कोई ऐसे व्यक्ति के बारे में मैं बता दूं जिसके बारे में कम से कम बताने में एक दो घंटा लग गया। अब हम कहेंगे कि बता दो अब इसका शॉर्ट में कि मैंने हम जिस व्यक्ति के बारे में मैं बताया वो मोटा मोटी कम समय में बता दो, तो आप क्या करेंगे उसमें कि मेन मेन बातें आप हमको माने 10 से 20 मिनट में आप हमको समझा देंगे। और कहानी अगर पूरा एक्सप्लेन करना होगा तो कितना देर में होगा, दो घंटा में। तो किसी के बारे में हम चाहें तो दो घंटा भी बोल सकते हैं, लेकिन उसके बारे में शॉर्टकट में बोलना है, ठीक है ना, तो हम क्या करते हैं 10 से 20 मिनट में बोल देते हैं। सपोज मान के चलिए अगर मैं आपको बोल रहा हूँ गुड मॉर्निंग, ठीक है ना, अगर इसको शॉर्टकट में बोलना है तो हम मॉर्निंग भी बोल सकते हैं, गुड छोड़ देंगे, है ना, मॉर्निंग बोल सकते हैं। उसी तरीके से है कि मतलब एक बहुत बड़ी कहानी को शॉर्टकट में लिखना ही समरी कहलाता है। तो मान के चलो कि अगर Indian civilization and culture के अंदर तीन चार पाँच पेज में लिखा हुआ है तो उसको शॉर्टकट में, ठीक है ना, बोलता है कि write the summary of any one of the following prose, ठीक है ना, दिए गए प्रोज में से किसी एक पर क्या करना है, सारांश लिखना है इन अबाउट हंड्रेड टू क्या वन ट्वेंटी, यानी एक सौ बीस, यानी हंड्रेड टू वन हंड्रेड ट्वेंटी वर्ड्स में लिखना है, यानी सौ से लेकर के एक सौ बीस वर्ड में। अब देखिए यहाँ पर एक और बात, मैं छोटी-छोटी बात बता करके मैं आगे बढ़ रहा हूँ, हालांकि मैं समझाऊंगा, सुनिएगा। देखिए लेटर मिला करके, लेटर मिला करके वर्ड का निर्माण होता है, ठीक है ना। अगर मान के चलिए कि ए बी सी डी जो भी है ए टू जेड, ये सिंगल सिंगल वर्ड जो, सॉरी सिंगल सिंगल जो लेटर होते हैं ना, सिंगल सिंगल जो ये दिखाई दे रहा है ए बी सी डी, जितने भी अक्षर होते हैं ना, ये क्या है, लेटर है, अक्षर है। लेकिन इन्हीं अक्षर से मिलकर शब्द का निर्माण होता है और शब्द से मिलकर के वाक्य का निर्माण होता है और वाक्य मिलकर के कहानी का निर्माण करता है। तो ए बी सी डी ये क्या हो गए, लेटर हो गए, और इन ए बी सी डी से मिलकर कोई वर्ड बन रहा है, माने कोई, माने किसी का, माने कोई वर्ड का मतलब निकला है तो वो वर्ड कहलाता है। सपोज मान के चलिए कि अगर एप्पल लिख दिया, ठीक है ना, एप्पल लिख दिया, तो देखिए A double P L E, यानी इसी ए से लेकर जेड तक के वर्ड मीनिंग का हम लोग यूज किए हैं, ए इस्तेमाल किए हैं, पी दो बार इस्तेमाल किए हैं, एल एक बार और ई एक बार। तो सपोज मान के चलिए एक ये वर्ड हो गया। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं ना, वो हंड्रेड से लेकर के वन हंड्रेड ट्वेंटी के बीच में क्वेश्चन पूछा रहता है, क्वेश्चन को समझता नहीं है, हाँ समरी पूछ दिया है और समरी को समरी की तरह ना लिख करके इतना बड़ा स्टोरी लिख देता है ना, इतना बड़ा इत-, मतलब ज़्यादा लिख देता है, सोचता है क्या कि मतलब मैं दो पेज में लिखूंगा ना तो मेरा नंबर ज़्यादा मिलेगा। ऐसा कुछ नहीं होता है। आपको हंड्रेड से लेकर के वन हंड्रेड ट्वेंटी के बीच में पूछ रहा है तो हंड्रेड से लेकर के वन हंड्रेड ट्वेंटी के वर्ड के बीच में ही आपको लिखना है। अभी देखिए मैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक लिखा हूँ, अब आप इसको काउंट कर सकते हैं, ये कम से कम पचास पचपन साठ वो है यहाँ तक। मैंने इसको लिखते समय मैं थोड़ा सा काउंट किया, ये पचपन साठ, सोचिए ना, एक ये वर्ड हो गया, एक ये वर्ड हो गया, एक ये वर्ड हो गया, तो यहीं पर तीन हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पर ये एक वर्ड हो गया, ये एक ये वर्ड है, ये सब वर्ड को काउंट कीजिए, टोटल मिलाकर के हंड्रेड से एक सौ बीस वर्ड में क्या करना होता है, समरी को लिखना होता है। और आप सभी विद्यार्थी क्या करते हैं, समय को देखते नहीं हैं। समय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उस समय इंपॉर्टेंट हो जाता है।
तीन घंटा का पेपर और आप इसी को लिखने में कम से कम 45 मिनट लगा देते हैं, ठीक है ना। तो उतना सोचने की ज़रूरत नहीं है। 100 से 120 वर्ड में लिखना होता है, तो आपको क्या करना है, 100 से 120 वर्ड में ही लिखना है। मतलब थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं लेकिन घटाना नहीं है। तो मोटा मोटी अब आपको अंदाज ले लेना है, एक पेज लिखेंगे ना तो 100 से 120 हो जाएगा आपका क्लियर, ठीक है ना। तो यहाँ सुनिए, अब मैं समझाता हूँ। देखिए ये Indian civilization and culture नाम का जो है, जब पूछेगा, ठीक है ना, कि write a summary of any one of the following prose in about 100 to 120 words, और ये पूछता है पाँच नंबर के लिए, तो पाँच नंबर छोड़ना तो नहीं है, पढ़ना है और समझना है और फिर जाकर एग्जाम में लिखना है। दिया रहेगा Indian civilization and culture, दूसरा में दिया रहेगा द अर्थ, और तीसरा में दिया रहेगा भारत इज माई होम। तो इसमें से जिस भी किसी मतलब समझिए तो चैप्टर के बारे में आपको नॉलेज है, बहुत बढ़िया से याद है, उसका पूरा का पूरा संक्षेपण और समरी याद है, तो आप लिख लेंगे। सपोज मान के चलिए कि Indian civilization and culture मैं आपको पढ़ा रहा हूँ और यही चीज़ आपको लिखना है, तो कैसे लिखें। क्वेश्चन नंबर अगर मान के चलिए ये पाँच में पूछ दिया है तो लिखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर, ठीक है ना। और क्या यहाँ पर एक नंबर में दिया है, दो नंबर में, तीन नंबर में, तो सपोज मान के चलिए आप एक नंबर उठा रहे हैं तो यहाँ पर एक नंबर दे दीजिएगा, और यहाँ पर क्या करना है, लिख देना Indian civilization and culture, और कॉपी के बीच में लिखना है Indian civilization and culture और अंडरलाइन कर देना है, सिंगल भी और डबल भी, कोई भी अंडरलाइन कर सकते हैं। अब उसके बाद से इसके बारे में आप लिखना शुरू करेंगे। अब सुनिए, लिखना शुरू करेंगे। अब मैं यहाँ पर लिख भी दिया हूँ और मैं आपको समझा रहा हूँ, सुनिए ध्यान से। Indian civilization and culture, Indian civilization and culture is an essay. Indian civilization and culture, भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति एक ऐसे है। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि यह एक निबंध है। Which was written by Mohandas Karamchand Gandhi. Which was written, जो लिखा गया है, which was written by Mohandas Karamchand Gandhi, जो मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है ना। अब आप मत लिखिएगा कि which was written by Gandhi ji, नहीं, आपको वर्ड काउंट करवाना है ना एग्जामिनर को, तो आप मोहनदास करमचंद गांधी लिख दीजिएगा ताकि यहीं पर एक दो तीन चार वर्ड हो जाए, ठीक है ना। और ये पांच, देख रहा है ना, मोहनदास करमचंद गांधी, तो यहीं पर हो गए एक दो तीन चार और पांच वर्ड, ठीक है ना। तो वर्ड को काउंट कराना है ना जी, आपको नंबर लेना है, बहुत कम बातें लिख करके ज़्यादा नंबर ले लेना है, पूरा का पूरा पांच नंबर ले लेना है। तो Indian civilization and culture is an essay which was written by Mohandas Karamchand Gandhi, जो मोहनदास करमचंद गांधी के द्वारा यह निबंध लिखा गया है। Who is lovingly called Bapu, जिसको प्यार से हम लोग बापू भी बुलाते हैं, और या द फादर ऑफ नेशन, या उन्हें हम राष्ट्रपिता के नाम से भी बुलाते हैं। गांधी जी वाज मोर है, Gandhi ji was more spiritual leader than a politician. देखिए गांधी जी जो थे ना, गांधी जी, इन्हीं गांधी जी के बारे में अब बात हो रही है, क्योंकि ये तो लिखे हैं, ऐसे लिखे हैं, Indian civilization and culture के बारे में लिखे हैं, लेकिन सबसे पहले इनके बारे में कुछ बताना पड़ेगा ना कि गांधी जी अगर लिखें तो गांधी जी भी क्या थे और कहाँ के रहने वाले थे। तो सुनिए, Gandhi ji was more spiritual leader than a politician. Gandhi ji जो थे ना वो आध्यात्मिक नेता थे पॉलिटिशियन से ज़्यादा, ठीक है ना, पॉलिटिशियन से ज़्यादा क्या थे, आध्यात्मिक नेता थे। He was born on second October 1869। उनकी जन्म कब हुई थी? सेकेंड अक्टूबर 1869, ठीक है ना, यानी कि 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में उनकी जन्म हुई थी। In the district of Porbandar, यानी पोरबंदर जिला में हुई थी। और पोरबंदर जिला कहाँ है? इन गुजरात। तो लिख दीजिएगा ना, he was born on second October 1869 in the district of Porbandar in Gujarat. मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? सोचिए, अपना ही एकदम जो हम लोगों में साधारण इंग्लिश चलता है ना, उसमें मैं बहुत आसान करके मैं ये स्टेटमेंट लिखा हूँ और आपको याद करने में भी, समझने में भी और लिखने में भी काफ़ी आसानी होगी। दो चार बार इसको वीडियो को देख लीजिएगा, आपको पूरा समझ में आ जाएगा। तो he was born on second October 1869 in the district of Porbandar in Gujarat. In this essay, इस निबंध में Gandhi ji mainly wrote about the characteristics of Indian civilization and culture. देखिए, इन दिस एसे यानी इस निबंध में गांधी जी मैनली रूट, तो यहाँ पर आ जाइए, गांधी जी मैनली रूट, गांधी जी मुख्य रूप से, मैनली मतलब होता है मुख्य रूप से, लिख, लिखे हैं अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक, माने किस चरित्र के बारे में, Indian Civilization and Culture के चरित्र के बारे में नहीं, हमारे भारतीय सभ्यता और संस्कृति के चरित्र के बारे में लिखे हैं। देखिए यहाँ तक मैंने आपको समझा दिया। अब मैं बोर्ड को मिटाऊंगा और फिर नेक्स्ट जो है ना इसका पैराग्राफ समझाऊंगा, और बहुत ही आसान है। देखिए ये इतना आसान है ना कि मैं क्या बताऊं, अगर इसको दो चार बार देख लेंगे ना तो बहुत आसानी से। देखिए यहीं पर 50 से 55 मतलब जो है ना वर्ड यहीं पर ख़त्म हो गया। अब सोचिए एक बार और लिखेंगे ना, एक दो पैराग्राफ लिखेंगे ना तो पूरा मतलब समझिए तो 120 से भी ज़्यादा चला जाएगा, 120 से भी ज़्यादा चला जाएगा। फिलहाल आपको 100 और 20 के बीच में ही लिखना है, 100 से लेकर 120 वर्ड के बीच में ही लिखना है, तो काफ़ी हो जाता है। अब ये नहीं कि पूरा कहानी को हम ख़त्म ही कर दें, वहाँ पर जा कर के जो है ना पूरा फिलॉसफी थोड़ी ना लिखना है, वहाँ पर जा कर के पूरा किसी का इतिहास थोड़ी ना लिखना है, अरे यार संक्षेपण लिखना है, बस 100 से 120 वर्ड के बीच में लिखना है। तो यहीं पर 55 आपका पूरा का पूरा वर्ड समाप्त हो गया। अब चलिए बिना देर के इसके अगले भी पैराग्राफ को समझ लेते हैं। तो अब जो अगला पैराग्राफ है, मुझे लगता है कि इतना जो हम लिखे हैं ना, पूरा वर्ड को काउंट कर लीजिएगा, 100 से लेकर के 120 से ज़्यादा ही है। तो फाइनली यहाँ पर अगला पैराग्राफ क्या कह रहा है सुनिएगा, गांधी जी ही उनकी कही हुई बातों को ही लिख करके पूरा जो है ना आंसर को पूरा करना है। सुनिएगा, comparing Indian civilization with another civilization, यानी कि कंपेयर जैसे ही वर्ड आ गया, मतलब कि अपने सिविलाइजेशन से दूसरे सिविलाइजेशन से इन्होंने कंपेयर भी किया। इंडियन सिविलाइजेशन को अदर सिविलाइजेशन से कंपेयर किया। गांधी जी सेड, गांधी जी ने कहा डैट कि आवर सिविलाइजेशन इज, अपना जो सभ्यता है, फार बेटर, फार बेटर मतलब बहुत ही अच्छा, अति उत्तम, उत्तम नहीं अति उत्तम। एक होता है अच्छा, एक होता है कि बहुत अच्छा, एक होता है उससे भी अच्छा, मतलब बहुत बहुत अच्छा, यानी far better than other civilization. यानी हमारी जो भारत की सभ्यता और संस्कृति जो है ना, हमारे अदर जो सभ्यता संस्कृति, अदर देश की जो सभ्यता और संस्कृति है उससे कंपेयर करते हुए इन्होंने कहा, और ख़ास तौर से वेस्टर्न सिविलाइजेशन से कंपेयर करते हुए कहा कि हमारी जो सभ्यता है ना वो बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हैं कि हमारे हिंदुस्तान के अंदर कितनी सभ्यता, कितनी अच्छी सभ्यता और संस्कृति है। यहाँ की औरतें साड़ी पहनती है, लेकिन दूसरे मतलब, आ, मतलब कंट्री में चले जाइए तो कुछ ऐसे कंट्री है जहाँ से मतलब आप देखेंगे कि उनके मतलब जो है ना शरीर पर जो औरतें हैं, जो पर्दा में रहने वाली औरतें हैं ना, वो किस तरीके से रहती हैं। तो हर तरीके से हमारे जो गांधी जी हैं ना, हमारे देश के रहने वाली महिलाएं और जो भी हैं हमारे देश की जो भी सभ्यता और संस्कृति है वो अदर कंट्री से उन्होंने कंपेयर करते हुए कहा कि हमारे जो है ना कि हमारे देश की जो सभ्यता और संस्कृति है बहुत ही बेहतर है, यानी far better is far better than other civilization. According to Gandhi ji, यानी गांधी जी के अनुसार Indian civilization never copied other civilization, यानी कि हमारे जो गांधी जी है, गांधी जी के अनुसार, माने गांधी जी का कहना है कि हमारा जो भारतीय सभ्यता है ना, ये कभी भी किसी दूसरे सभ्यता की कॉपी किया ही नहीं, मतलब ये कभी भी नहीं किया है। मतलब ऐसा नहीं कि देखिए होता क्या है ना कि मतलब घर में ही मतलब मान के चलिए कि अपने ही आस पड़ोस के लड़के क्या होता है ना कि थोड़ा सा मान लीजिए कि कहीं गाली गलौज वाला माहौल है, तो अगर उसमें बच्चा चला गया तो वो गाली गलौज वाला माहौल सीख लेता है। तो उसी तरीके से एक माहौल होता है जो हमारे हिंदुस्तान के अंदर पनपती है, ये किसी दूसरे सभ्यता से कॉपी करने के मोहताज नहीं होती है। तो गांधी जी ने कहा कि अकॉर्डिंग टू गांधी जी, मतलब गांधी जी ने कहा, गांधी जी के अनुसार Indian civilization never copied other civilization, यानी जो हमारी भारतीय सभ्यता ना, ये कभी भी किसी दूसरे सभ्यता की कॉपी नहीं किया। गांधी सेड, गांधी जी ने कहा to copy means self destruction. अगर आप किसी का कॉपी कर रहे हैं, ठीक है ना, सपोज मान के चलिए कि आप हैं पढ़ाई कर रहे हैं और वो भी पढ़ाई कर रहा है, तो मान के चलिए कि सपोज वो दो घंटा पढ़ाई करता है और उसी का आप कॉपी कर रहे हैं दो घंटा पढ़ने का। किसी टॉपिक को मान के चलिए कि वो दो घंटा में क्लियर कर रहा है और आपका दिमाग काफ़ी तेज है और आप भी क्या कर रहे हैं कि मतलब आप चाहें तो उस दो घंटा के टॉपिक जो क्लियर कर रहा है अपना, मान, मान के चलिए वो लड़का स्लो है और आप अपना कंपेयर उससे कर रहे हैं और वो दो घंटा बैठ करके पढ़ रहा है, तो आप भी क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं कि मैं भी दो घंटा पढ़ी हूँ, या आपके घर वाले भी उससे कंपेयर करा के आपको कह रहे हैं क्या कि नहीं तुम भी दो घंटा पढ़ो, क्योंकि वो दो घंटा पढ़ता है तुम भी दो घंटा, और आप दिमाग के तेज हैं। सपोज चलिए कि मान लीजिए कि एक टॉपिक को वो दो घंटा में क्लियर करता है और एक टॉपिक को आप आधा घंटा में क्लियर कर दे रहे हैं, तो अब आपको टेंशन थोड़ा सा बढ़ेगी, प्रेशर बढ़ेगी, चलो भाई मैं उसी का कॉपी करता हूँ, वो दो घंटा पढ़ता हूँ, तो डेढ़ घंटा आप फालतू इसी तरह गंवाने से अपना क्या है, समय का बर्बादी है ना है। तो इसी तरीके से इन्होंने कहा गांधी जी कि टू कॉपी मीन्स, अगर किसी का आप कॉपी कर रहे हैं ठीक है ना, तो ये अपना खुद का बर्बादी है। जैसे मान के चलिए, अगर आप <laughs> एक बात याद आ गई, सपोज मान के चलिए कि एक बाइक वाले हैं, ठीक है ना, रात के समय है, बाइक वाले हों चाहे फोर व्हीलर वाले हैं, और आप भी फोर व्हीलर वाले हैं, आप गाड़ी चला रहे हैं और उसके पीछे पीछे जस्ट चल रहे हैं, वो जैसे जैसे चल रहा है वैसे वैसे आप पीछे पीछे चल रहे हैं। मान के चलिए कि कभी ऐसा ठोकर आया जहाँ पर उसकी गाड़ी एकदम कुदक करके जंप करके और उधर जा करके गड्ढे में गिर गई, तो आपका भी गाड़ी क्या होगा, जैसे जैसे आप फॉलो कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं, उसी तरीके से आप भी जंप करेंगे और जाकर कहीं दूसरे गड्ढे में गिर जाएंगे। इसलिए इन्होंने कहा कि to copy means self destruction. अगर आप किसी का भी कॉपी कर रहे हैं ना तो अपनी खुद की बर्बादी है। अकॉर्डिंग टू हिम, अगर हम चाहते तो हिम के जगह पर गांधी जी लिख सकते थे, ठीक है ना, लेकिन नहीं, मैंने लिखा कि अकॉर्डिंग टू हिम यानी गांधी जी के अनुसार, ठीक है ना, civilization is that path of morality. उन्होंने कहा कि सिविलाइजेशन जो हमारी सभ्यता है उस नैतिकता का मार्ग है, पथ माने मार्ग, उस नैतिकता का मार्ग है, विच टीचेज अस, जो हमें सिखाता है, टू फॉलो आवर एक्शंस, हमें अपने कर्तव्यों का पालन करना, टू फॉलो आवर एक्शन, अपने कर्तव्यों को पालन करना, बिहेव, बिहेव मतलब व्यवहार को पालन करना, रूल्स एंड रेगुलेशन, नियमों का पालन करना, कायदा कानून को पालन करना। देख रहे ना, अच्छा आसान है कि नहीं है? अगर आसान है तो वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में जरूर शेयर कीजिए। अब आइए बात करते हैं अगला, माने अगला भी इन्होंने बहुत सारी बातें कहा, तो देखिए आप चाहें तो इस तरह कर करके भी लिख सकते हैं और चाहे पैराग्राफ चेंज करके भी लिख सकते हैं। तो सुनिए अगला पैराग्राफ में हम क्या लिखें, इन्होंने जो कहा, Indian civilization is already aware of this fact. अच्छा, Indian Civilization जो है ना वो ऑलरेडी यानी पहले से ही अवेयर माने सचेत हो चुका है इस वास्तविकता से, माने कौन सी वास्तविकता से, कि डैट की their ancestor who have sown the seeds of civilization, यानी उनके जो पूर्वज हैं, देख रहे हैं ना पूर्वज, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, माने हमारी जो माने सिविलाइजेशन है इस बात से, इस वास्तविकता से पहले से ही सचेत हो चुकी है कि जो हमारे पूर्वज who have sown the seeds of civilization, जो माने सभ्यता का बीज बो करके चले गए हैं, there will be no need to no need for any citizen of India to copy from another civilization to go ahead. यानी कि इनका कहना यह है कि जो हमारे पूर्वज जो सभ्यता का बीज बो करके चले गए हैं ना, हमारे भारत के किसी भी नागरिक को, समझ लेना ना, for any citizen of India, यानी हमारे भारत के किसी भी नागरिक को नो नीड, जरूरत ही नहीं है कि वो कॉपी करे, to copy from another civilization, दूसरे सभ्यता से कॉपी करे अपना आगे बढ़ने के लिए। देख रहे हैं ना कितनी अच्छी बातें कहा है, यही बात है हमारे Indian Civilization and Culture के अंदर गांधी जी ने इतनी सारी बातें कही। अब आइए, गांधी जी सेज, गांधी जी कहते हैं डैट कि our, our mind is a restless bird. इन्होंने कहा कि देखिए गांधी जी का कहना है कि हमारा जो दिमाग है ना, दिमाग ये एक बेचैन चिड़िया है। Our mind is a restless bird. If we want, अगर हम लोग जो चाहते हैं, वी कैन डू एनीथिंग, अगर हम लोग अगर कुछ चाहें तो हम लोग कुछ कर सकते हैं। अगर हमको मन कर रहा है कि मतलब मैं आज जाऊं एक बहुत बड़ा पर्दा पर जो है ना Abadat Sir का वीडियो चला करके देखूं, ठीक है ना, या अमित सर का वीडियो चला करके देखूं, या मुस्कान मैम का, तो बिल्कुल आप देख सकते हैं। लेकिन देखने के बावजूद भी आपको लगे नहीं इससे भी बड़ा पर्दा पर मैं देखता तो कितना मजा आता और डायरेक्ट दिमाग में घुसता। नहीं, ऐसा बात नहीं है। अगर आप कंसंट्रेट होंगे तो इस वीडियो से भी और इस फ्लेक्सिबल बोर्ड के माध्यम से जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, इससे भी आप समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो इनका कहना है कि if we want we can do anything. हमारा जो दिमाग है ना बेचैन चिड़िया, अगर हम इफ वी वांट, अगर हम जो चाहते हैं ना, वी कैन डू एनीथिंग, हम लोग वही चीज़ कर सकते हैं। टू फुलफिल, ठीक है ना, पूरा करने के लिए आवर डिजायर, अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए हम लोग जो चाहते हैं वो कर सकते हैं, ठीक है ना। But still we remains unsatisfied, लेकिन हम लोग करने के बाद भी तो अनसेटिस्फाइड हो सकते हैं। देखिए, मैंने क्लास टेंथ में उर्दू जब पढ़ रहा था तो वहाँ पर एक शायरी लिखा हुआ था, परहैप्स मैं शायर का नाम भूल रहा हूँ, शायद अल्ताफ़ हुसैन हाली का लिखा हुआ था कि है जुस्तजू की खूब से खूब तर कहाँ आप ठहरती है देखिए जाकर नज़र कहाँ। मतलब कि हमारी नज़रें कहीं और ठहरती है, फिर उसके बाद से वो देखने के बाद भी लगता है कि मेरी नज़रें कहीं और जाती है, फिर उससे भी देखने के लिए बेचैन होती है, फिर मुझे और भी कोई दृश्य देखने का मन करता है, फिर वो दृश्य देखने के बाद भी फिर फिर मेरी नज़रें जो है ना एक और दृश्य देखने के लिए मतलब बेचैन हो जाती है। तो हम इतना कुछ देखने के बाद, इतना कुछ पाने के बाद भी तो अनसेटिस्फाइड रहते हैं। तो गांधी जी का भी यही कहना था कि हमारी माइंड जो है ना ये रेस्टलेस बर्ड है, हमारे दिमाग जो है ना एक बेचैन चिड़िया, हम जितना ही मतलब कुछ पाएंगे उतना ही लगेगा कि मुझे और कुछ पाना चाहिए। अगर हम दस हज़ार रुपये कमा रहे हैं तो लगेगा कि यार दस हज़ार और कमाते तो ठीक रहता। हमारे पास एक बाइक है तो हम सोचेंगे एक और बाइक हो जाती तो ठीक होता। तो यही सब चीज़ें। तो हम सब कुछ करने के बावजूद भी हम क्या होते हैं, अनसेटिस्फाइड रहते हैं। हेंस इस प्रकार वी वी मतलब हम लोग Indian, use our hands and feet, हम लोग अपने हाथ और पैर का इस्तेमाल करते हैं to stay healthy and fit, हम लोग अपना जो है ना स्वस्थ रहने के लिए अपने हाथ पैर का इस्तेमाल करते हैं। विदाउट थिंकिंग यूजलेसली, यानी कि बे, बिना बेकार की बातें सोचना, ये सब फालतू है ना है सोचना कि मैं इस छोटे से मोबाइल में पढ़ाई ना करके एक बहुत बड़ा पर्दा मतलब लग जाता तो ठीक रहता, एक बहुत बड़ा स्मार्ट टीवी लग जाता तो ठीक रहता, हाँ मतलब सामने लगी रहती और मैं आराम से बैठ करके पढ़ता, पूरा हल्ला करके पढ़ता, क्या ज़रूरत है। अगर उस उतना बड़ा स्मार्ट टीवी पर अगर आप पढ़ रहे हैं तो आपको मन करेगा कि इतना भी बड़ा, इससे भी बड़ा पर्दा आ जाता तो ठीक रहता, फिर भी आपका क्या होगा, आपका जो है ना आप अनसेटिस्फाइड ही रहेंगे। तो बेहतर ये रहेगा कि हम जितना में हैं उतना ही में खुश रहें, अपना हाथ पैर का इस्तेमाल करें, संघर्ष करें। घिसने से जानते हैं ना सब कुछ मिलता है, नहीं घिसोगे तो चमकोगे नहीं। तो फिलहाल इतना पैराग्राफ हमने पढ़ा दिया और मुझे लगता है कि 100 से 120 के अबव जा रहा है, फिर भी इसके बावजूद भी और भी पैराग्राफ है जो मैं आपको समझा करके इस पूरे चैप्टर को मैं ख़त्म करूंगा। तो फाइनली यहाँ तक ले लीजिए आप स्क्रीनशॉट।
तो चलिए बिना देर किए हम लोग अगला पैराग्राफ भी देख लेते हैं कि गांधी जी और भी क्या कहते हैं Indian civilization and culture के बारे में। देखिए Gandhi ji expanded this idea, Gandhi ji ने क्या किया, अपने विचार को और विस्तारित किया, मतलब फैलाया और कहा, एंड सेड, और कहा डैट कि the ancestors prefer to live in the village. देखिए जब भी कभी कुछ ज़्यादा पसंद किया जाता है ना तो प्रेफर वर्ड का यूज़ किया जाता है। तो इनका कहना है कि द एंसेस्टर जो हमारे पूर्वज थे ना वो सबसे ज़्यादा पसंद करते थे विलेज में रहना, यानी गांव में रहना। तो उनका कहना है कि the ancestor prefer to live in the village, जो हमारे पूर्वज थे वो सबसे ज़्यादा गांव में रहना पसंद करते थे। तो क्यों रहना पसंद करते थे? रेदर देन सिटीज़, यानी कि शहरों के अपेक्षा वो गाँव में रहना पसंद करते थे। क्यों? So that people can escape या एवॉइड, दोनों वर्ड यूज़ कर सकते हैं, from crime, robbers and bad habit, ठीक है ना। क्यों रहना पसंद करते थे? ताकि वो जो लोग हैं ना, मतलब, अ, लोग हैं जो शहर में रहते हैं, उनके पास जो माने कहीं ना कहीं से शहर में रहने वालों के साथ जो क्राइम होता है, जो लुटेरे लूटते हैं या जो बैड हैबिट हैं, कम से कम उस चीज़ से बच सकें, ठीक है ना। इसलिए लोग जो है ना मतलब गांव में रहना शहरों से ज़्यादा पसंद करते थे। एंड और दे कैन नॉट और and they can breathe freely, और ताकि वे लोग गांव में रह करके मतलब जो है ना मतलब क्या बोले एक अच्छा सांस ले सके, मतलब बोले तो मतलब स्वतंत्र, मतलब एक, एक नहीं होता है कि आज़ादी के साथ सांस लेना। तो इनका कहना है कि दे कैन ब्रीथ फ्रीली, ताकि गांव में रहने वाले व्यक्ति जो है ना खुला सांस ले सके, मतलब आज़ादी एकदम स्वतंत्र फील कर सके अपने आप को, और इन लुटेरों उन बैड हैबिटों से दूर रह सके, ठीक है ना। अब गांधी जी से, गांधी जी कहते हैं डैट कि the civilization which India has developed, जो सिविलाइजेशन हमारे भारत ने जो उत्पन्न किया है, यानी कि जो सभ्यता, जो सभ्यता हमारे भारत ने उत्पन्न किया है, यानी जो प्रोड्यूस किया है, ठीक है ना, जो वि-, जिस सभ्यता का विकास किया है हमारे भारत ने, can not be defeated in the world, इसको दुनिया में कभी भी हराया नहीं जा सकता। अच्छा मान के चलिए अगर आप अच्छी आदत से हैं, suppose you are suffering from good habit, और मैं चाहूँ लाख आपको गिराने के, क्या आप गिर सकते हैं? कभी नहीं। सच्चाई कभी भी कड़वा होता है और कभी भी उसका लेवल हाई होता है। और जो बुरे लोग होते हैं ना, उनको बार बार जो है ना कठिन परिश्रम करना पड़ता है कि मैं किस तरीके से बचूं और मतलब किस तरीके से मतलब जो आगे भी झूठ बोल करके, देखिए एक झूठ बोलने के लिए ना मतलब निन्यानवे और झूठ बोलना पड़ता है, सौ और झूठ बोलना पड़ता है, तब जा करके एक झूठ छिपता है। जब आप सही हैं तो आपको, अच्छा देखिए झूठी बात याद करना पड़ता है और अच्छी बात जो रियल है उसको याद नहीं करना पड़ता है। तो जो अच्छी आदत है तो उसमें क्या करना है, जो आपकी अच्छी आदत है वो आपकी आदतों से बिलोंग करता है। तो if you are suffering from good habit then I can never destroy you, मैं आपको कभी बर्बाद नहीं कर सकता हूँ। तो फिलहाल इनका वही कहना है कि अगर हमारे भारत और हमारे भारत के लोग जिस सभ्यता का जो निर्माण किया है, जो डेवलप किया है, उसको कभी दुनिया में डिफीट नहीं किया जा सकता, उनको हराया नहीं जा सकता है। पीपुल ऑफ वेस्टर्न, अब यहाँ पर थोड़ा सा वेस्टर्न सिविलाइजेशन के बारे में कहा गांधी जी ने कि पीपुल ऑफ वेस्टर्न यानी कि जो सब मतलब पश्चिमी सभ्यता के जो लोग थे, वेस्टर्न सिविलाइजेशन, ठीक है ना, पीपुल ऑफ वेस्टर्न सिविलाइजेशन जो पश्चिमी सभ्यता के जो लोग हैं, ठीक है ना, समटाइम्स से कभी कहते थे, क्या कहते थे कि डैट कि वी आर अनएजुकेटेड, हम लोग अशिक्षित हैं। क्या क्या देख करके, सपोज मान के चलिए अगर आप हैं और आपके दोस्त हैं, अगर विकास कर रहा है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं से वो मतलब एक अच्छा लेवल पर जा रहे हैं, एक अच्छा माने जीवन में कभी कुछ एक अच्छे पोस्ट पर जा रहा है, तो हो सकता है कि आपके मन में आएगा कि यार हम ही मूर्ख हैं जो हम नहीं कुछ कर पाए, हम तैयारी नहीं कर पाए, इसलिए, है ना, बहुत सारी बातें दिमाग में चलेगी। बट वेस्टर्न सिविलाइजेशन वाले भी, मतलब वेस्टर्नर भी हम लोग के इंडिया के सारे सिविलाइजेशन एंड कल्चर को रीड करते हुए उन, उन लोगों ने भी सोचा और उन लोगों को बड़ा मूर्खता फील हो रही थी, ठीक है ना। और उन लोगों ने कहा, कभी कभी वो लोग कहते भी थे कि वी आर अनएजुकेटेड, हम लोग अशिक्षित हैं, अशिक्षित हैं, इग्नोरेंट, अज्ञानी हैं, ठीक है ना, एंड फुलिश, हम लोग बड़ा मूर्ख हैं। But Gandhi ji does not agree, लेकिन गांधी जी इस बात पर, देखिए गांधी जी बड़ी चालाक थे, बोले ऐसा बात नहीं है, Gandhi ji does not agree with this point, इस बात से सहमत नहीं हुए, बोले कि बा ये लोग सिर्फ पछता रहा है लेकिन कुछ बदलाव नहीं कर रहा है। गांधी जी से, गांधी जी ने कहा डैट कि दिस आइडिया, ये जो विचार है ना, इज रॉन्ग, ये आपका विचार गलत है, ठीक है ना। ही Gandhi ji say that we Indian can do everything, अगर हम भारतीय चाहें ना तो कुछ भी कर सकते हैं, मतलब जो चाहे वो कर सकते हैं। हम चाहें तो दूसरे का लूट सकते हैं, हम चाहें तो दूसरे को पीट सकते हैं, हम चाहें तो मतलब प्रेम प्रसंग की दुनिया में फंस सकते हैं, हम चाहें तो मतलब मतलब अय्याशी में उतर सकते हैं, हम चाहें तो मतलब लड़कीबाजी में उतर सकते हैं, हम लोग जो हमारी इच्छा करे हम लोग चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन गांधी जी का कहना है कि हम लोग जो चाहे वो कर सकते हैं, लेकिन हम लोग ऐसा नहीं करते हैं। हमारे मन में ऐसी सोच उत्पन्न होती है, हम भी चाहते हैं कि थोड़ा सा रासलीला कर लें, हम भी चाहते हैं कि प्रेम प्रसंग की दुनिया में इन्वॉल्व रहें, हम भी चाहते हैं कि हम काफ़ी रंगीन ज़िंदगी जिए, हम चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन नहीं। वी कैन डू एवरीथिंग, हम लोग सब कुछ कर सकते हैं, डैट वेस्टर्नर्स डू, जिस तरीके से वेस्टर्नर करते हैं, जिस तरीके से पश्चिमी सभ्यता वाले करते हैं, उस तरह हम चाहें तो कर सकते हैं। जो लोग वो मतलब जिस तरीके से वो लोग ज़िंदगी जीते हैं ना, वेस्टर्नर वाले, जो पश्चिमी वाले जिस तरीके से ज़िंदगी जीते हैं, गांधी जी का कहना है कि हम भारतीय भी वैसे ज़िंदगी जी सकते हैं, लेकिन नहीं, बट हम लोग नहीं जी सकते हैं, क्योंकि बट लेकिन आ, क्या है, हम लोग चाहे तो वैसा ज़िंदगी जी सकते हैं, लेकिन हम लोग नहीं जी सकते हैं। मतलब अगर वेस्टर्नर जिस तरीके से ज़िंदगी जी रहा है, चाहे तो हम भारतीय जी सकते हैं, लेकिन हम लोग वैसा नहीं जिएंगे। बट लेकिन our culture and life style always teaches us, हमारी जो सभ्यता है, हमारी जो लाइफ स्टाइल है, हमारी जो दिनचर्या है, ठीक है ना, हमारी जो सभ्यता है, हमारी जो दिनचर्या है, ऑलवेज टीचेज अस, हमेशा यही सिखाया है, टू बी सेंसिटिव, समझदार रहने के लिए, टुवर्ड्स आवर एक्शन, अपने कर्तव्यों के प्रति सचेत रहने के लिए, अपने कर्तव्यों के प्रति पूरा के पूरा जो है ना अवेयर रहना, ठीक है ना, पूरे तरीके से सचेत रहना और समझदार रहने का ये सिखाया है क्या हमारी सभ्यता और संस्कृति। तो लगा ना ये बहुत ही ज़बरदस्त, मतलब सोचिए कि आपके class 12 English का जो लेसन 1 है अगर आप उसको उठा करके पढ़िएगा, इतना टॉप टॉप वर्ड मीनिंग दिया है ना, और इतना टॉप टॉप वर्ड मीनिंग के साथ स्टेटमेंट को मतलब लिखा है ना कि आपका दिमाग खराब हो जाएगा और आप इंग्लिश को छांट कर चलेंगे, कहेंगे भाई छोड़ो यार, थोड़ा सा ग्रामर पर फोकस कर लो, थोड़ा बहुत इधर उधर की बातें जान लो, इंग्लिश में हमारा 40-50 नंबर मिल जाएगा, बस टेंशन खत्म। बट यही तो आपको नहीं सोचना है। जब हम आ गए ना, आपकी इतनी सारी कमेंट आ रही थी ना, तो मजबूरन हमको वीडियो बनाना पड़ा। और मुझे लगा कि एक चैप्टर के लिए मैं 2-4 दिन मेहनत करके बहुत ही हल्का करके, बहुत ही आसान करके, हमारे और आपके बीच में जो इंग्लिश यूज होता है ना, जो इंग्लिश यूज होता है उसी भाषा में मैं इस समरी को अगर तैयार कर दूँ तो कितना अच्छा रहेगा। तो सोचिए मैं उसी भाषा में तैयार किया हूँ। इस वीडियो को अपने तक नहीं रखना है, दोस्तों में जरूर शेयर करना है, अच्छा लगे तो लाइक करना है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।